दोस्तों नाम नेहाथ रिपाठी और हम तो अक्सर मिलते रहते हैं रिवा में हर बार आती हूँ यह सर लो सब के साथ जैसे शुरुआत होती है मैं भी प्राइवेट जॉब में थी नौकरी करते हुए यह बिजनस दिखाया गया समझ में बात नहीं आई लेकिन एक बात सर ने मुझे भोली कि मैडम नौकरी में जीवन भार अकेले काम करना पड़ेगा यह सॉर नो करना पड़ता है कि नहीं मैंने अपने घर में देखा है मेरे माता पिता दोनो गवर्मेंट जॉब में थे अब रिटायर हो गए और जिन्दीगी बारा के लिए काम किया Yes or No लेकिन प्राउड है आज ये बात बताते हुए कि आज उम्र भी कम है लेकिन आज परे भारत के अंदर मेरे साथ 28 लोग काम करते है ये पावर है सेफशॉप की ये पावर है सेफशॉप की Thank you आपकी तालियों के मजब भी आ रहा मुझे सलवा जलन हो रही आखो जलन हो रही है वो गुलाब ही क्या जिसमें लाली नहो वो गुलाब ही क्या जिसमें लाली नहो वो गुष्ण ही क्या जिसमें माली नहो अरे वो ससुराल ही क्या जिसमें साली नहो एक परे प्रोग्राम ही क्या, जिसमें धमाके दार ताली नहीं हो, जोर नार तालिया कि यह सेफ-शाफ संस्था, यह सेफ-शाफ संस्था खुशियों और सपनों का व्यापार करती है, और इन जिनके सपने जिन्दा है, उनके सपने को साकार करती है और यह नीया दिस पाती, आप सभी को आज इस प्रोग्राम में तहे दिल से नमस्कार करती है. थांक यू, थांक यू, एक बात कही जाती है, मुझे बड़ा सो भाग है यह बात बताते हुए, कि एक लाइन कही जाती है, कि बेटे तो भाग इसे मिलते हैं, बेटे तो भाग इसे मिलते हैं, लेकिन बेटियां सो भाग इसे मिलती हैं, ये सौर नो, तो आज जितनी भी यहा सम्मान दिला सकती है यस और नो कि दो सिस्टम से पहले मैंने छे सॉल जोब किया है और जोब पे जाने वाली लेडीज है क्या फेस करती है आप अप अच्छे समझते हो यस और नो हर तरह के लोग से आपर सचे की नहीं है लेकिन मैं दावे के साथ कह सकती हूँ इतना चीवेंट साब सारे लोग जानते ही है इस सिस्टम ने मुझे बहुत सारी चीजे दी है आजसर जैसा बोल रहते हैं कि आस्था से करना है आज रियल में अगर मैं बात करूँ तो मेरे नसनस में सेफ शॉप है चौभी सो घंटे दिमाग में सेफ शॉप चलता है कभी से इस बिजनस ने मुझे क्या दिया है जानना चाहते हैं इस बिजनस ने मुझे एक अच्छी लाइफ दी है लाइफ स्टाइल दी है और एक अच्छा लाइफ पार्टनर भी दिया है सेफ शॉप ने जोगार तारिया क्योंकि मुझे वेशा लगता था इस बिजनस को करते समय कि भगवान पता नहीं कहां साधी हो जाएगी पता नहीं वो बिजनस करने देगा की नहीं करने देगा सही है और आपको बता दू अपलाइंग वो चीज है ना जो आपकी सारी समस्याओं का है जिनके पास होता है य मैंने बोला यार अपलाइंग को कुछ ना कुछ करना चाहिए यह सोर लो अर देको अपलाइंगे टाका बेडा दिया जितने भी माता पिता यहां बैठे हैं जिनके बच्चों यहां काम कर रहे हैं मैं बिल्कुल उंको आश्रस्त करना चाहती हूँ आप बिल्कुल बाद दीजिए एक दिन आएगा जब आपके बच्चे भी ऐसे बोल रहे होंगे यह सोर लो तो चाहते हैं सारे लोग अपना एक मुकाम बनाना चाहते हैं तिकि दोस्त इस बिजनस में पैसा देखके तो सब आते हैं यह सोर लो लेकिन एक और चीज जो मुझे अट्रक्ट क आईगी अपनी सबचार पढ़ने वाले की फोटो आती है कि नहीं तो सतना का लोकल दीज चैनल था मैंने इसको जॉइन किया कॉलेज के साथ साथ कि कम फोटो तो आएगी लोगों की टीवी में यह सोर लो तो पहचान बनाने की चाहत तो पहले दिन से थी और बड़े प्या सिस्टम और से शॉप और यह फ्रेंट लाइन के मेंडर्स ने दी है यह सोरो आप चाहते हैं पैसा समय सम्मान सुरक्षा यह चारो चीज़े अगर आप जीते जी पाना चाहते हैं और कहते हैं कि मरने के बाद स्वर्ग मिलता है लेकिन मैं बोलती हूँ जीते जी अगर स्व शॉप में आईए काम करिए अपने परिवार के साथ सुर्ग जैसा आनद लीजे यह वो जगह है तो बहुत सारी चीज़े आज हमने सुनी बहुत स्वागिशाली है हमाप कि आज हमारे गुरू का हमको समय मिला यस और नो और मैं अपने आपको परसनली बहुत स्वागिशा डाउन लाइन हूं स्वागिशाली अपलाइन हूं सब्सक्राइब बढ़िया चल रहा है दुआधार कैसा लगेगा अगर आपके साथ भी ऐसा हो तो मैं खासकार इधर वालों से पूछना चाहूंगी अच्छा लगेगा लेकिन एक बात बताईए क्या कोई भी चीज इतनी या असानी से मिलती है नौ बिना संघर्ष की जीवन नहीं होता सचह की नहीं है कहते हैं जीवन का नाम ही संघर्ष है आपको संघर्ष dir मेहनत लगी होगी, पसीना बहाया होगा, खून के आसू भी रोए है, सचे कि नहीं है, उस दिन रोए थे, इसने आज बैटके काजु खाते हैं, सहीना, थांक यू, थांक यू, लेकिन कभी निराश्ट नहीं हुए, सबसे बड़ी बात, छोड के नहीं भागे, कभी दिमाग म एक परसंट भी नहीं आया कि नहीं छोड़ देना चाहिए, क्योंकि मुझे मालूम था, अगर बीपी सर के साथ हुआ है, अरुन सर के साथ हुआ है, बहुत सारे लाखों लोग आज भारत में सेव शौप से जिंदगी बतले हैं, तो एक दिन आएगा नहीं हैं, तेरे साथ सुनिये, और आपके अंदर जो इश्वर बैठा है, वो कभी आपको गलत रास्ता नहीं दिखाएगा, सचे की नहीं है, तो कितने लोग मुठी बांते हैं, चार साल कुछ भी हो जाए, लोग कितना भी वोलें, कितना भी व्यंग मारें, कितना भी हसी उड़ाएं, कितना भी घडरी ठीक करने वारे तो बहुत सारे लोग मिलेंगे, क्या? घडरी ठीक करने वारे तो बहुत सारे लोग मिलेंगे, लेकिन समय तो केबल परमात्मा ठीक कर सकता है, यसवरनो, thank you! तो आज उस परमात्मा की वज़े से ही आप यहाँ पर बैठे हैं, सचे की नहीं हैं, ऐसे नहीं आ गए हो आप, टिकेट लेकर, उसकी मर्जी थी, कि आपकी जिंदगी बदलनी चाहिए, इसलिए आप यहाँ पर आएं, सचे की नहीं है, आज से चार साल पहले मुझे भी यह म उपरवाले का धन्यवाद सही सलामत है, सही है की नहीं है, यह सोर लोग, मैं मुठी बांते हैं सारे लोग, पक्का, तयार है, हर स्टिती में पॉस्टिव रहेंगे, कभी किसी की नहीं सुनेंगे अपने अप्लाइन के अलावा, तयार है, तो एक छोटी सी स्टोरी से अपन कोई बताना चाहिएगा, भगवान गडेश को सारे लोग जानते हैं, घर गर में मिलते हैं की नहीं, मिलते हैं, हम रोज उनके सामने शीज जुकाते हैं, अपनी मनों कानना मांगते हैं, यह सोर नो, गडेश जी से हमको बहुत सारी चीज़े सीखने को मिलती हैं, और वो हमा पार्वती जी ने उनको अपने हाथों से मिट्टी से बनाया था, सही है कि नहीं है, और मिट्टी से बनाने के बाद उसके अंदर प्लान डाले थे, यह सोर नो, अब उनको एक शिकायत हो सकती थी, आप सुचो गडेश जी को जीवन में ऐसी ऐसी परेशानी आई, लेकिन व हमेशा पॉजटिव रहे, जब उनका जन्म हुआ, उनके पिताजी नहीं थे, उनके पास, सही है कि नहीं है, तो पहला मौका शिकायत का बनता है कि नहीं, कि जब मैं पैदा हुआ तो मेरा बाप ही नहीं था, यह सुर नो, यह सुर नो, लेकिन वो पॉजटिव बने रहे, जब वो आठ साल के हुए, उनकी माता पारवती इसनान कर रही थी और उनको बाहर खड़ा कर दिया, पहरेदारी के ने किसी को अंदर मताने देना, सही है कि नहीं है? सही है, उसी समय भगवान शेव आते हैं, अब जब आठ साल से हैं, जिस बच्चे ने अपने पिता को देखा नहीं है, तो क्या वो पहचान पाएगा? उसने मना कर दिया कि नहीं अंदर जाना है, राव नहीं है, माता सनान कर रही है, अब आप सोच के देखो, कोई विचारा हस्बंड आठ साल बाद आएगा वाइगा वाइप से मिलने, और कोई रोके, तो बुरा लगेगा कि नहीं लगेगा? सशे की नहीं है, भगवान शिर्ट की तीसरे नेत्र खुल गए, गुस्टा आ गया, और गुस्टे में जापड भी मार सकते थे, कुछ भी कर सकते थे, लेकिन क्या किया? उठाया त्रिशूल और गर्दन, कर दिया? सब जानते हैं इस्टोरी? अब, अब उनकी विरंबना देखो, भगवान शिर्ट है, उनके पास इतनी शक्ती थी, कि वही वाला जो सर है, जो कट गया, उसको उठाके लगा सकते थे, सही है कि नहीं है? लेकिन किसका सिर लगा दिया? हाथी का, हाथी का सिर केवल 200 किलो का होता है, कित्रा? अब एक छोटे से लड़के के उपर, आठ 200 किलो का सर रग दोगे, तो क्या होगा? बाकी जो बाड़ी है, बेड़ॉल हो जाएगी? सही है कि नहीं है? तो अभी पेट निकल आया, बड़े जी को देखें हम लोग, सही है कि नहीं है? लेकिन तब भी उन्होंने शिकायत नही की, सचे की नहीं? फिर बड़े हुए, अब आप एक बात सोचो, जवान हुए होंगे, कॉलिज गए होंगे पढ़ने, तो हाथी के सिर्वारे को कोई लड़की लाइन भारेगी? नहीं ना? कैसी विड़म बना थी विचारे के साथ? कोई लड़की किसी लड़की ने प्रप कान सवाहन दिया जाए, तो उनके बड़े बेटे के नाम कार्ति के है, तो बड़े बेटे को दिया गया मौर, और दोसो किलो के सिर्वाले बचारे गड़ेश जी को क्या दिया? चूहा, सही है कि नहीं है? 50 गराम का चूहा, सही है, मलब ना इंसाफी पे ना इंसाफी हो रह अब तो अती हो गई जब बोला गया कि भाईया तुमको पुरे ब्रह्मांड का चक्कर लगाना है अपने अपने वाहन से दोनों भाईयों में कॉंपटिशन करा दिया तब कार्तिके तो घुष हो गए अपने पास तो मौर है और के चले जाएंगे अब गड़ेजी सोच में प को बैठाया और वोले आप ही हमारे लिए ब्रह्मांड है और अपने माता पिता का चक्कर लगा लिया और जीत गए तो देखो नौर्मली सारे देवताओं की एक-एक बीविया हैं की नहीं एक-एक नहीं समाल पा रहे हैं मिचारे गड़ेश को दो-दो देदी रिद्धी औ थान्क यू कि उट शुकायत नहीं हैं यानि अगर उनकी लाइफ देखा जाया तो समस्या पै समस्या थीक ही नहीं। लेगन इन घाएं हर स्थिती में हर स्थिति में गणेश जी पॉजिटिव रहे, कभी शिकायत नहीं की, कभी शिकायत नहीं की, और इसलिए उनको वरदान मिला है, कि उनको प्रथम पूजी बोला जाता है, सारे देवताओं में अगर हम पूजा करते हैं, तो सबसे पहले गणेश जी पूजे जाते हैं, उसके अगर हम हर स्थिति में पॉजिटिव बने रहे, तो एक दिन आएगा, वो दिन आपके लिए उपर वाले इंदे तै करके रखा है, जिस दिन आपके गले में काला पट्टा पढ़ने वाला है, डायमंड शुका, लेकिन उस दिन तक आपको टिकना पढ़ेगा, तयार हैं, औ हर जगे आएगी,